हमारे देश की कांच की तरह आरपार देखी जा सकने वाली अनोखी नदी उससे पहले ऐसे और रुमांचक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल टॉप फाइव अत्रंगी फैक्ट को सब्सक्राइब करना ना भूले इस नदी का नाम हुमंगोट है इस नदी के बारे में जा भी आसानी से देखने को नहीं मिलेगा इसी वजह से इसे देश का सबसे साफ नदी भी कहा जाता है यहां नदी भारत के मेघालय राज्य में स्थितेक महत्वपूर्ण नदी है जो खासी पहाडियों से निकलती है और बांगलादेश में गंगा नदी में मिलती है यहां स्थानिय खासी भाषा से लिया गया है उमंगोट नदी मेघालय और बांगलादेश के लिए जल संसाधन का महत्वपूर्ण स्रोथ है नदी में मचली पालन एक महत्वपूर्ण गतिविधी है पर्यटन उमंगोट नदी की सुंदर्ता और जल प्रपात पर्यटकों को आकर बांड नदी के आसपास के क्षेत्रों में बांड की समस्या है उमंगोट नदी का उल्लेक प्राची उस्तकों और दस्तावेजों में मिलता है यहां नदी खासी राजाओं के शासनकाल में एक महत्वपूर्ण व्यापारिक केत्र थी नदी के किनारे बसे शहर दावकी और श्नोंगप्डिंग ने व्यापार और संस्कृति के केंद्र के रूप में महत्वपूर्ण भूमी का निभाई उमंगोट नदी की संस्कृतिक महत्ता उमंगोट नदी खासी समुदाय की संस्कृति और परंपराओं से जुड़ी है नदी के किनारे बसे गावों में आज भ नदी के जल में नाव चलाना एक लोग प्रिये गतिविदी थी जो आज भी पर्यटकों को आकर्शित करती है उमंगोट नदी को कई चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है नदी में प्रदूशन बढ़ रहा है जो जलिय जीवन को खत्रा पहुंचा रहा है नदी के किनार में जल संकट की समस्या है जो स्थानिय लोगों की आजीविका को प्रभावित कर रही है उमंगोट नदी के संद्रक्षण के लिए कई प्रयास किये जा रही है मिखाले सरकार ने नदी के संद्रक्षण के लिए एक परियोजना शुरू की है जिसमें नदी के जल को साफ करन और जलिय जीवन को संड़क्षित करने के लिए काम किया जा रहा है। स्थानिय समुदाय भी नदी के संड़क्षण में महत्वपूर भूमिका निभा रही है। उमंगोट नदी में घाले की एक महत्वपूर धरोहर है जिसका सांस्कृत है एतिहासिक और जल संसाधन के रूप में महत्व है। नदी के संड़क्षण के लिए हमें सामुहिक प्रयास करने होंगे। ताकि हम इस धरोहर को आने वाली बीडियों के लिए सुरक्षित रख सके। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही साथ अगर आप चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक चैनल को सबसक्राइब नहीं किया हैं तो प्लीज चैनल को सबसक्राइब करना ना भूले मिलते हैं। आप से फिर किसी नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जैश्री राम।